क्या कभी आपने महसूस किया है कि आपके दो दांतों के बीच में खाना फंसा हो? So hello friends, I am doctor Meena और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या करें अगर दांतों के बीच में खाना फंस गया हो या फिर दांतों के बीच में आपको बहुत अनकंफर्टेबल लग रहा हो, बार बार कुछ खाते हो, बार बार वो खाना वहाँ पे फंस जाता है। सो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इसके कारण क्या होते हैं और अगर ऐसा है तो उसका ट्रीटमेंट ऑप्शन क्या होता है। So let's start the video. दांतों के बीच में खाना फंसना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइफ में सफ़र किया होगा एंड मुझे लगता है कि आप लोगों में से भी काफ़ी सारे लोग की ये प्रॉब्लम होगी कि उनके दांतों के बीच में खाना फंसता है। तो चलो जानते हैं कि इसके क्या कारण होते हैं, क्यों दांतों के बीच में खाना फंसते हैं एंड इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या क्या रीज़न होते हैं क्यों दांतों के बीच में खाना फंसता है। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि अगर मसूड़ों में कोई प्रॉब्लम है, यानी कि जिंजिवाइटिस है, गम का इन्फेक्शन है, तो उस टाइम पे दांतों में खाना फंस जाता है। अगर आप अपने दांतों को अच्छे ढंग से से मेंटेन नहीं करते हो, अच्छे ढंग से से क्लीन नहीं करते हो, तो मसूड़ों में भी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से धीरे धीरे खाना वहाँ पे फंसना स्टार्ट हो जाता है एंड वो एक बड़ी प्रॉब्लम को क्रिएट कर सकता है। दूसरी बात होती है कि अगर इस प्रॉब्लम को आपने सॉल्व नहीं किया, मसूड़ों में जो खाना फंसता है, अपने मसूड़ों की प्रॉब्लम को आपने ठीक नहीं किया, तो ये खाना आपका फंसता रहेगा एंड इसकी वजह से हो सकता है वो दांतों के बीच में एक गैप क्रिएट हो जाए एंड वहाँ पे कैविटी बनना स्टार्ट हो जाए। तो अगर एक बार कैविटी बन गई तो कैविटी एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है, यानी कि कैविटी अगर बन गई है, कीड़ा अगर लग गया है, तो उसको वापस नहीं ठीक किया जा सकता विदाउट एनी ट्रीटमेंट, मतलब उसमें कोई इलाज कराना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि आपके दांतों में अगर सिर्फ खाना फंस रहा है और आपको प्रॉब्लम कर रहा है तो आप उसका क्या सॉल्यूशन है। उसका ये सॉल्यूशन है कि सबसे पहले आपको डेंटल फ्लॉस आपको रेगुलर इस्तेमाल करिए। खाने के बाद हमेशा फ्लॉस के भी काफ़ी सारे तरीके होते हैं, इंटरडेंटल फ्लॉस होते हैं या हमारे थ्रेड होते हैं, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हो तो आराम से उसे खाना निकल जाएगा। एंड अगर आप अपने ओरल हेल्थ को मेंटेन करके रखते हो, यानी कि हर छः सात महीने में क्लीनिंग कराते रहोगे, तो आपके दांतों के बीच में ये प्रॉब्लम जो हो रही है ये नहीं होगी। अब हम बात करते हैं एडवांस लेवल पे, अगर क्योंकि कई बार ऐसे तो खाना फंसता जा रहा है और आपको पेन हो जाता है, आपको पेन कॉज करता है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करें। सबसे पहले हम इसका कारण जानते हैं कि अगर आपको पेन शुरू हो गया और खाना फंस रहा है वहाँ पे, तो मीन्स वहाँ पे आपकी कैविटी लगी हुई है और हो सकता है वो कैविटी डीप हो, तो उस टाइम पे आपको dentist को विज़िट करना है और dentist वहाँ पे एक एक्सरे लेके देखेंगे कि क्या ये दांत की क्या कंडीशन है, इसमें केवल खाना फंस रहा है या फिर ये कैविटी का रूप में चेंज हो गया या फिर इसने कैविटी क्रिएट कर ली है, कैविटी बना ली है। तो अगर दांत में कैविटी बन गई है, कीड़ा लग गया है, तो वहाँ पे तो ऑब्वियसली क्लीन करके filling ही की जाती है। लेकिन अगर सिर्फ खाना फंसा हुआ है तो वहाँ पर डेंटल scaling की जाती है, सफाई की जाती है आपके दांतों की, जिसकी वजह से ये खाना फंसना बंद होता है। एंड आपको रिकमेंड किया जाता है कि हर छः सात महीने में एक बार अगर आप सफाई कराओ, डेंटल फ्लॉस, रोज़ डेंटल फ्लॉस इस्तेमाल करिए, तो आपके खाने फंसने वाली जो प्रॉब्लम थी ये आपकी काफ़ी हद तक सुधर जाएगी एंड इवन ठीक हो जाएगी। तो आज के इस वीडियो में यहीं तक था। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। If you like my video don't forget to share and subscribe it.